अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, एक रेलगाड़ी बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलकर 260 मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को 23 सेकंड में पार कर जाती है। रेलगाड़ी की लंबाई कितने मीटर है? तो दोस्तों देखिए, इस क्वेश्चन में आपको क्या करना है, यहाँ पर जो रेलगाड़ी की लंबाई है वो आपको मीटर में बताना है। तो देखिए आप इस चीज़ पे ध्यान रखिए कि मीटर में आपको लंबाई निकालनी है और चाल किसमें दे रखी है, किलोमीटर प्रति घंटे में। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आप क्या करेंगे इस क्वेश्चन में, इस प्रकार के क्वेश्चन में आप ये देखिए कि रेलगाड़ी जो चल रही है वो किस दिश, किस रफ्तार से चल रही है, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है और प्लेटफॉर्म जो है वो 260 मीटर लंबा है। अब यहाँ पर हमें करने का जो तरीका होता है वो क्या होता है कि रेलगाड़ी की लंबाई जो हमें पता नहीं है, हमने एक्स लिख लिया, और प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है, 260 मीटर। जब रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म को पार करती है तो अपनी लंबाई और प्लस रेल रेलगाड़ी जिस प्लेटफॉर्म को पार कर रही थी उसकी लंबाई, दोनों को जोड़ के समय से भाग कर देते थे। अब देखिए ये तो हम करते थे कि समय से डिवाइड कर देंगे और फिर उसके बाद बराबर में बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे लिखेंगे और इसे मीटर प्रति सेकंड में बदल के सॉल्व कर देंगे। ये तो हमारा तरीका था। अब देखिए मैं बता रहा हूँ इसको कैसे करना है आपको, तो आप उसी तरीके से करिए, बहुत जल्दी से क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। तो देखते रहिए इस क्वेश्चन को करना कैसे है। सबसे पहले हमें करना क्या है, हमें कुछ नहीं करना है, हमें ये देखना है कि रेलगाड़ी किस रफ्तार से चल रही है। रेलगाड़ी बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है और कितने सेकंड में पुल को पार करती है, तो तेईस सेकंड में पुल को पार कर रही है। तो बस आप तेईस सेकंड बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से रेलगाड़ी को चला दीजिए, बस इतना काम करना है। तो हम चला देते हैं। देखिए बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है, अब इसको किसमें चेंज करना है, मीटर प्रति सेकंड में, पाँच बटे अट्ठारह से गुणा कर दिया और कितना आ गया, तेईस सेकंड तक के चल रही है, तो तेईस सेकंड चला दिया हमने। अब इसे काट दिया, देखा अट्ठारह एकम अट्ठारह, अट्ठारह चौके बहत्तर। अब जो बचा है आप इस गुणा कर लीजिए तो कितना है, चार पंजे बीस, ठीक है, और बीस की गुणा जब तेईस से करेंगे तो ये आएगा आपका चार सौ साठ मीटर, ठीक है। तो रेलगाड़ी ने तेईस सेकंड में चार सौ साठ मीटर की दूरी तय की। समझ में आ गई बात, कि बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेईस सेकंड में चार सौ साठ मीटर की दूरी तय की, जबकि इसमें प्लेटफॉर्म कितना लंबा था, दो सौ साठ मीटर, प्लेटफॉर्म था आपका दो सौ साठ मीटर। तो बताइए रेलगाड़ी की लंबाई कितनी बची, रेलगाड़ी की लंबाई कितनी बची, कुछ मत कीजिए, चार सौ साठ में से दो सौ साठ को माइनस कर दीजिए और दो सौ मीटर जो आपका आंसर आया वो हो गई आपकी रेलगाड़ी की लंबाई। तो ये एक क्वेश्चन था, ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। और इसी तरीके से करिए, सारे क्वेश्चन आपके बहुत ही आसानी तरीके से हो जाएंगे और काफ़ी ज़्यादा टाइम आपका बचेगा।